नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सब कोई स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे दिसंबर 2021 और जून 2022 जो कि हिस्ट्री सब्जेक्ट का पेपर हुआ था। हमारे पास वो पेपर है, सॉल्व सहित है, और जो कि उसको पप्पू सिंह प्रजापत सर ने किया है, तो हम उन्हें पूरा श्रेय देते हैं। तो चलिए आज हम बात कर लेते हैं उसका सॉल्व क्वेश्चन आपके सामने हम लाने जा रहे हैं। इस प्रकार है। गहपति पद का यथार्थ सामाजिक शब्दावली में आशय समृद्ध ग्रस्त है। गहपति की संपदा उसकी स्वामित्व वाली भूमि और धनी व्यापारी के रूप में आती है। व्यापारी के रूप में गहपति द्वारा संपदा अर्जित करने की अवस्था में उसे सेठी गहपति कहा जाता था। ब्राह्मण गहपति का वर्णन ब्राह्मण के रूप में मिलता है। फिर आपका ब्राह्मण गहपति का वर्णन ब्राह्मण के रूप में मिलता है। गहपति सेना में भी सम्मिलित थे। इसके एक दो तीन चार ऑप्शन सही है। जैसे गहपति पद का यथार्थ सामाजिक शब्दावली से आशय समृद्ध ग्रस्त है। गहपति की संपदा उसकी स्वामित्व वाली भूमि और धनी व्यापारी के रूप में आती है। व्यापारी के रूप में गहपति द्वारा संपदा अर्जित करने की अवस्था में उसे सेठ ही गहपति कहा जाता था। ब्राह्मण गहपति का वर्णन ब्राह्मण के रूप में मिलता है जिसे भूमि का दान प्राप्त हो। तो इसका एक दो तीन चार ऑप्शन ही सही है। अब हम बात बात कर लेते हैं भागवत गीता का पहला मलयालम संस्करण निम्नलिखित में से किसने लिखा था? इसका पहला किसने लिखा था? माधव पणिकर ने लिखा था। आप लोग इसे देख लीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं निम्नलिखित में से कौन सी उपाधियां अशोक के लिए प्रयुक्त होती थी। अगर हम बात करें कौन सी उपाधि अशोक के लिए प्रयुक्त होती थी, तो केवल एक दो तीन चार आपका पूरा उत्तर यही है। जैसे देवानापिम्प्री, देवर्नाप्री, चक्रवर्ती, आर्यपुत्र, महासम्मत अशोक की उपाधियां थी। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर जाते हैं। इसमें आपको कूट दिया गया है और इसको सम्मिलित करना है। जैसे बसीन की संधि 1802 में हुई थी, बिल्लोर गदर 1806, फिर आपका नाना फडणवीस की मृत्यु 1800 और रंजीत सिंह का लाहौर पर कब्जा 1799 में हुआ था। अब हम बात कर लेते हैं महाराजा रणजीत सिंह की नई सेना में निम्नलिखित में से किस एक को शामिल नहीं किया गया था? गुजराती को शामिल नहीं किया था। उनके सेना में बिहारी, डोगरा, गोरखा को शामिल किया गया था। फिर आप लोगों का फिर से कूट में है, निम्नलिखित घटना को सर्वप्रथम से शुरू कर कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो आपका पहला क्या होगा? दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी का निबंध पॉवर्टी ऑफ india होगा। फिर आपका वर्नाकुलर प्रेस प्रेस एक्ट होगा। फिर आपका हिक्कीज गजेट कलकत्ता। फिर आपका दिल्ली उर्दू अखबार। फिर दोस्तों अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। जैसे कि निम्नलिखित में से कौन से कथन अगर हम देखें तो आप लोग इसे नोट कर लिए होंगे, मैं उम्मीद करता हूं। अब हम आगे की ओर बढ़ लेते हैं।
आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? यौगिक क्रियाएं जिसमें श्वास पर नियंत्रण का उद्देश्य हो प्राणायाम कहलाता है। नागार्जुन का मानना है कि प्रकृति का रूपांतरण औषधि एवं समाधि के प्रयोग द्वारा होता है। योग सूत्र में पतंजलि कहते हैं सिद्धि जड़ी बूटी के प्रयोग द्वारा प्राप्त की जा सकती है। तो इसका सही आंसर क्या है? एक दो तीन चार। इसका सही आंसर है यौगिक क्रिया जिसमें श्वास पर नियंत्रण का उद्देश्य हो प्राणायाम कहलाता है। नागार्जुन का मानना है प्रकृति का रूपांतरण औषधि एवं समाधि के प्रयोग द्वारा होता है। योग सूत्र में पतंजलि कहते हैं कि सिद्धि जड़ी बूटी के प्रयोग द्वारा प्राप्त की जा सकती है। मेगस्थनीज का मानना है कि कुछ प्रकार की औषधियों का प्रयोग तपस्वी संप्रदाय द्वारा किया जाता था, जो कि आपका एक दो तीन चार इसका करेक्ट आंसर है। अब हम देख लेते हैं आप लोगों को इसे व्यवस्थित करना है, कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। जैसा आपका पहला नंबर में कौन आएगा? जलियांवाला बाग जनसंहार आएगा, फिर आपका हंटर कमेटी रिपोर्ट का प्रकाशन, फिर आपका स्वराज पार्टी का गठन, फिर आपका काकोरी ट्रेन डकैती, फिर आपका श्रमिक संघ अधिनियम पारित हुआ। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। बर्नी द्वारा तारीख फिरोजशाही में दी गई मोहम्मद बिन तुगलक की योजना का सही क्रमानुसार चिन्हित कीजिए। तो आपका पहले में कौन आएगा? दोआब में कर वृद्धि, फिर आपका आएगा राजधानी परिवर्तन, फिर आपका आएगा कराची अभियान, फिर आपका आएगा खुरासन का प्रस्तावित अभियान, फिर आपका आएगा लास्ट में, सबसे लास्ट में कराची अभियान। चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। इसमें से पूरे पूरे सही हैं, पूरे उत्तर का चयन किया गया है। जैसे राष्ट्रीय राष्ट्रीय Indian national army I N A के बारे में कौन सही है? I N के आधारभूत रूप से संगठित करने का श्रेय राज रास बिहारी बोस को दिया जाता है, सही है। कैप्टन मोहन सिंह ब्रिटिश भारतीय सेना में एक अधिकारी थे। सुभाष चंद्र बोस ने I N A को पुनर्गठित किया। सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद सरकार के लिए आज़ाद सिंह का मतलब आज़ाद हिंद सरकार का गठन किया, सही है। भारत की ब्रिटिश सरकार ने पकड़े पकड़े गए I N A सिपाहियों पर सम्राट के विरुद्ध युद्ध छेड़ने का मुकदमा चलाया। इसके पांचों ऑप्शन सही हैं। अगर हम बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन के द्वारा, शिवाजी के बाद गुरिल्ला रणनीति के सर्वश्रेष्ठ प्रतिपादक के तौर पर किसे जाना जाता है? बाजीराव प्रथम को जाना जाता है। शिवाजी के बाद गुरिल्ला रणनीति बनाने का सर्वश्रेष्ठ कौन थे? उनके बाद बाजीराव प्रथम थे। अब हम बात कर लेते हैं जेम्स मिल ने भारतीय इतिहास के प्राचीन काल को हिंदू काल और मध्य काल को मुस्लिम काल के रूप में चित्रित किया है। फिर उसके बाद उसने आधुनिक काल को ईसाई काल नहीं कहा है। ए और आर दोनों सत्य हैं, लेकिन आ का आ का सही व्याख्या नहीं है, का बात सही व्याख्या नहीं है इसका। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? जैसे जैसे आपका कौन सही है? राजेंद्र प्रथम चोल साम्राज्य के सर्वाधिक महत्वपूर्ण राजा थे, बिल्कुल थे। और आपके नाथ मुनि वैष्णव परंपरा के महान शिक्षक थे। नाथ मुनि वैष्णव परंपरा के महान शिक्षक थे। अब हम बात कर लेते हैं भारतीय तर्कशास्त्र कौन सी पुस्तक भारतीय दर्शन में नव्य न्याय प्रणाली प्रस्तुत करती है? तत्व चिंतामणि प्रस्तुत करती है। भारतीय तर्कशास्त्र की कौन सी पुस्तक भारतीय दर्शन में नव्य नव्य न्याय प्रणाली प्रस्तुत करती है? तत्व चिंतामणि प्रस्तुत करती है।
अब हम बात कर लेते हैं किसने कहा मेरे विचार से इंग्लैंड से भारत से चले जाने और उसके स्वयं के हाल पर छोड़ देने से बड़ा संकट भारत के लिए कुछ और नहीं होगा, यह दादा भाई नौरोजी ने कहा। अब हम आगे बढ़ लेते हैं। इसके शक प्रशासन मोटे तौर पर ईरान से एकमेनिड और सेलुसिड प्रणाली के अनुसार ही चलता रहा। शक शासन काल में राज्य प्रांतों में विभाजित था और प्रत्येक प्रांत एक सैन्य गवर्नर के अधीन होता था जिसे महाक्षत्रप कहा जाता था। एक अन्य अधिकारी पद मेरिड्रॉक जो शक प्रशासन में एक निर्दिष्ट श्रेष्ठ पर क्षेत्र पर प्रभारी होता था। शक शासन में कतिपय ऐसे सिक्कों को ढलाई हुई जिन पर दो शासकों के नाम थे। इसका अर्थ था कि राजा स्वयं को निचली हैसियत के शासक से संबंध करता था। शक राजाओं के समंत जैसे निचले पद अपना इसमें ऑप्शन चार सही हैं। जैसे आपका शक प्रशासन मोटे तौर पर ईरान से एकमेनिड और सेलुसिड प्रणाली के अनुसार ही चलता रहा। शक शासन काल में राज्य प्रांतों में विभाजित था और प्रत्येक प्रांत एक सैन्य गवर्नर के अधीन होता था जिसे महाक्षत्रप कहा जाता था। एक अन्य अधिकारी पद था मेरिड्रॉक जो शक प्रशासन में एक निर्दिष्ट क्षेत्र का प्रभारी होता था। शक शक शासन में कतिपय ऐसे सिक्कों की ढलाई हुई जिन पर दो शासकों के नाम थे। इसका अर्थ था कि राजा स्वयं की स्वयं को निचली हैसियत के शासक से संबंध करता था। फिर अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ लेते हैं। जैसे किस स्थान पर हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन ने अपना नाम हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन के रूप में परिवर्तित कर लिया था? फिरोज शाह कोटला मैदान दिल्ली में। चोलों के शासन के अंतर्गत पदिका पदिका कावल पदिकावल कुली क्या था? पदिकावल कुली क्या था? ग्राम कर था। पदिकावल कुली क्या था? ग्राम कर था। आप लोग इसे नोट कर लीजिएगा अच्छे से। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जैसे नानादेशी आपका यह नानादेशी ब्राह्मणों का गांव था। उत्तर मेरू सॉरी नानादेशी क्या था आपका? व्यापारिक श्रेणी जिसका दक्षिण भारत में सुमात्रा तक था। उत्तर उत्तर मेरू ब्राह्मणों का गांव था। फिर आपका मणिग्रामम व्यापारिक श्रेणी जो व्यवसाय को नियंत्रित करता था। घटिका दक्षिण भारत से मंदिर संबंध कॉलेज। फिर आपका आगे हम बढ़ लेते हैं। इसके चार चार ऑप्शन सही हैं, एक दो तीन चार। महापाषाण स्थल वितरण एवं विनय के केंद्र थे। कई महापाषाण स्थल महत्वपूर्ण मार्गों पर अवस्थित थे। पंडिचेरी के निकट अरिकामेडु जैसे पवन महापाषाणी कार्यकलाप कार्यकलापों द्वारा हिंटरलैंड से जुड़े हुए थे। अरिकामेडु के उत्खनन में शीशों और बर्तन भांडे के रूप में रोम की वस्तुओं की श्रृंखला प्रकाशित हुई। अब आगे बढ़ लेते हैं हम। चोल काल के मंदिर अपनी शिल्पकारी और भव्यता के लिए प्रसिद्ध हैं। मंदिर के देवी देवताओं के प्रतिमा देवी देवताओं प्रतिमा को प्रधान मूर्तिकार निम्नलिखित में से किस रूप में माना जाता है? स्थापति स्थापति के रूप में माना जाता है। फिर आपका 1927 में भारतीय चलचित्र समिति के अध्यक्ष के तौर पर किसे नियुक्त किया किया गया था? टी रंगाचार्यर को। टी रंगाचार्यर को नियुक्त किया गया था भारतीय चलचित्र समिति के अध्यक्ष के तौर पर। फिर आपका है पामाचरियम निम्नलिखित में से किस कथा का जैन रूपांतर है? रामायण का जैन रूपांतर कौन है? पाम्पाचरियम।
अब हम बात कर लेते हैं शिवाजी महोत्सव कब हुआ था? अठारह सौ पंचानवे को हुआ था। गोपाल कृष्ण गोखले की मृत्यु कब हुई थी? 1915 में हुई थी। फिर आपका गोपाल कृष्ण गोखले सॉरी बाल गंगाधर तिलक की मांडले जेल से रिहाई हुई थी 1916। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? 1914। अब हम अगले क्वेश्चन के ऊपर लेते हैं। आज समाज के बारे में कौन से सही हैं? इसके पांचों कथन सही हैं। इसकी स्थापना मूल शंकर ने की थी, दयानंद सरस्वती जिनका नाम था। इसकी स्थापना अठारह सौ तिहत्तर के वर्ष में हुई थी। आर्य समाज की प्रथम इकाई बंबई में संगठित की गई। वेद सत्य ज्ञान ग्रंथ है, बिल्कुल सत्य है। ईश्वर सभी सत्य ज्ञान हेतु प्राथमिक स्रोत है, बिल्कुल स्रोत है। फिर आपका अगले अगले को हम बढ़ लेते हैं। इसके चार ऑप्शन सही हैं, एक दो तीन चार। रविन्द्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ तेरह में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया, बिल्कुल किया। मुंशी प्रेमचंद ने सोच वदन पुस्तक लिखी, बिल्कुल लिखी। उपन्यास जलवा ए इसार में विवेकानंद के कृत्यों पर आधारित अपना प्रमुख पात्र गढ़ा, बिल्कुल गढ़ा था भाई, क्यों नहीं गढ़ा। जॉर्ज पंचम जॉर्ज पंचम ने दिल्ली दरबार के समय में बंगाल के विभाजन को रद्द करने की घोषणा की थी की थी जॉर्ज पंचम ने दिल्ली दरबार के समय पर बंगाल विभाजन के रद्द करने की घोषणा की थी उन्नीस सौ ग्यारह। फिर अब हम अगले क्वेश्चन के ऊपर लेते हैं। इसमें से कौन से सही हैं आपके? एक और चार, एक और चार में कौन है? जैन संघ विश्व का सबसे प्राचीन धार्मिक संप्रदाय है। शिशुपाल की कथा महाभारत के सभा पर्व में पाई जाती है। शिशुपाल का वध जो भगवान श्री कृष्ण ने किया था उसी का खैर शिशुपाल का महाभारत के सभा पर्व में पाई जाती है। जैन संघ विश्व का सबसे सबसे प्राचीन धार्मिक संप्रदाय है। और जो इसका स्यादवाद बौद्ध धर्म का केंद्रीय दर्शन बिल्कुल नहीं, स्यादवाद जैन धर्म का केंद्रीय दर्शन है। अब हम अगले क्वेश्चन के ऊपर लेते हैं। जैसे कौटिल्य ने कौटिल्य के अर्थशास्त्र में प्रयुक्त उपवास उपवास शब्दावली निम्नलिखित में से किस की ओर संकेत करती है? काश्तकार की ओर संकेत करती है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में प्रयुक्त उपवास शब्दावली निम्नलिखित में से किसकी ओर संकेत करती है? काश्तकार के रूप में प्रस्तुत करती है। अगर हम बात करें कश्मीर के निम्नलिखित शासकों में से किसने महमूद गजनी का सामना किया था? संग्राम राज ने किया था, आप सब जानते हैं। क्वेश्चन आसान क्वेश्चन था लेकिन ये। अगर हम बात कर लेते हैं इसके कौन ऑप्शन है? एक दो तीन और पांच ऑप्शन सही हैं। जैसे फिल्म सावकारी पास सूदखोरों के हाथ भारतीय किसानों के शोषण से संबंधित पहली फिल्म थी। फिल्म संत तुकाराम 1934 को वेनिस फिल्म उत्सव के तीन सर्वोत्तम फिल्मों से एक माना गया है। फिल्म नया संसार उन्नीस में एक निडर पत्रकार के अभिव्यक्ति स्वतंत्रता के अपने अधिकार की रक्षा के लिए संघर्ष करते दिखाया गया था। दूर हटो ए दुनिया वालों हिंदुस्तान हमारा है गीत किस्मत उन्नीस फिल्म से था। अब हम आगे बात कर लेते हैं जैसे अगले क्वेश्चन की ओर।
जैसे कि आप लोग देख लीजिए, अशोक का बृहद, अशोक का बृहद बृहद लेख में क्या मिलता है? धम्म महापात्रों की नियुक्ति। पांचवा अभिलेख में मिलता है धम्म महापात्रों की नियुक्ति। फिर आपका अशोक का बृहद शिलालेख छठवां में क्या मिलता है? राजत्व का सिद्धांत। और सातवें में क्या मिलता है? अन्य धार्मिक सहिष्णुता। फिर और आपके अशोक का बृहद शिलालेख आठ में क्या मिलता है? अशोक की धार्मिक यात्राएं मिलती है। गुप्त साम्राज्य में, गुप्त साम्राज्य में ग्राम स्तर पर बहुत बहुत विस्तृत प्रशासनिक व्यवस्था थी। नीचे दिए निकायों में से उस काल के शिलालेखों में वर्णित निकाय कौन से हैं? हम इसका देख लेते हैं, दो और तीन इसका सही है, जैसे पंचमंडली और अष्टकुल अधिकरण इसके सही उत्तर हैं। अब हम अगले ओर बढ़ बढ़ जाते हैं। अहिंसा और भक्ति परम भाग भक्ति भागवत परंपरा की दो महत्वपूर्ण विशेषताएं थी, बिल्कुल थी। फिर आपका महाभारत महाभारत यह स्थापित करता है कृष्ण और विष्णु अपने दैवत्व में एक हैं, बिल्कुल करता है। फिर आपका पांचवा कौन था? धर्मचक्र परिवर्तन बुद्ध का मुख्य उद्देश्य था। हाँ, ये आपका तीन इसमें सही है। अहिंसा और भक्ति परम अहिंसा और भक्ति भागवत परंपरा की दो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। महाभारत यह स्थापित करता है कृष्ण और विष्णु अपने दैवत में एक हैं। धम्मपद यह बताता है भिक्षु को सॉरी धर्म परिवर्तन धर्म चक्र परिवर्तन बुद्ध का मुख्य उद्देश्य था। आप लोग इसे जैसे आपका मुगल गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन किस किसकी रचना है, इसकी किसकी रचना है? श्री राम शर्मा की रचना है। अगर अगर हम बात करें दूसरे की, the the history and culture of the Indian people किसकी रचना है? यह है आर सी मजुमदार की रचना है। फिर we are our nationhood, we are our nationhood Rakesh Sinha की है। फिर doctor Keshav Baliram Hedgewar, S L Golwalkar, S L Golwalkar. अब हम अगले ओर बढ़ जाते हैं भाइयों। जैसे निम्नलिखित में से कौन सा लेखक चंदेल वंश के जीवन चरित्र संबंधित विवरण प्रदान नहीं करता है? उपयुक्त में से कोई नहीं करता है। बाण का तो हर्षचरित, बिल्हण, कलहण ये भी नहीं, इनमें से कोई नहीं। आप लोग इसे जैसे शिमला सम्मेलन कब हुआ था? जून 1945 में हुआ था। बम्बई में नौसैनिक विद्रोह फरवरी 1946, कैबिनेट मिशन का भारत आगमन मार्च जून, फिर आपका संवैधानिक सभा हेतु चुनाव जुलाई 1946 में हुआ था। जैसे अब हम इसका मिलान करेंगे, जैसे ढाल धनुष का क्या होगा? मिफ्ताहुल फुजल, मिफ्ताहुल फुजल होगा, मिफ्ताहुल फुजल होगा। फिर आपका दूसरे का तीसरा है भविष्य पुराण, तालिका यंत्र चक्र भविष्य पुराण है आपका भविष्य पुराण। और तीसरे का भांड मा, माला के साथ साई सीरत ए फिरोज शाही और रेत घड़ी राउजत ए सफा, राउजत ए सफा है। हीनयान और महायान नामक दो बौद्ध संप्रदायों के निम्नलिखित में से किसने मान्यता दी थी? कश्मीर में चतुर्थ बौद्ध परिषद, और यह किसने करवाया था? कनिष्क ने करवाया था।
बौद्ध कृति मणिमेघलाई निम्नलिखित में से किस दार्शनिक तार्किक प्रणाली से प्रेरित थी? दिग्नाग, दिग्नाग की से प्रेरित थी। अगर हम बात कर लेते हैं उत्तर भारतीय चोल शासकों के शासन के निम्नलिखित घटनाओं को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो पहला क्या हो गया आपका? तंजौर पर कब्जा, कंडलूर एवं विलनम पर हमला, फिर आपका सिलोन पर हमला एवं अनुराधापुर पर ध्वंस, फिर आपका होगा श्री विजय का नौसैनिक हमला, फिर आपका होगा दूसरा पश्चिमी चालुक्यों के शासन, कोल्ली पक्काई के पतन का विध्वंस। अब हम अगली ओर बढ़ लेते हैं, जैसे बॉम्बे योजना। बॉम्बे योजना के बारे में कौन से कथन सही है? एक, दो, तीन, चार सही है, पांचवा सत्य नहीं है। जैसे इस, इसमें तीव्र आर्थिक विकास के प्रश्न को उठाया गया, इसमें न्याय संगत वितरण के प्रश्न को उठाया गया, इस, इसमें आंशिक राष्ट्रीयकरण की आवश्यकता को प्रस्तुत किया गया, इसमें श्रमिकों के कल्याण योजनाओं की एक श्रृंखला को प्रस्तुत किया गया, इसमें सार्वजनिक क्षेत्र की आवश्यकता का विरोध किया गया। अब हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित घटनाओं में से पहली, सबसे पहले शुरू क्रम क्रमानुसार व्यवस्थित व्यवस्थित कीजिए। पहले क्या होगा? सूरत का संधि होगा, फिर आपका पुरंदर संधि होगा, फिर आपका बड़गांव कन्वेंशन होगा, फिर आपका सलवाई संधि होगा, फिर आपका पुरंदर मंगलोर संधि होगा। इसका कौन सा कथन सत्य है? ए और दोनों सत्य, लेकिन बा आ की सही व्याख्या नहीं है, बिल्कुल नहीं। सात सौ बारह ईस्वी में मोहम्मद बिन तुक, मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण किया, जिसके परिणामस्वरूप दाहिर की पराजय हुई। अल बवर्ची सिंध के खतरनाक समुद्री लुटेरे थे जो खलीफा की ओर जाने वाले जलपोतों को लूट लूट कर लूटते थे और बावर्चियों को दंडित करने में दाहिर असमर्थ था। बिल्कुल ए और आर दोनों सही सत्य है, लेकिन बा आ की सही व्याख्या नहीं है। अगर हम बात कर लेते हैं इसमें हाथी हाथी गुफा शिलालेख निम्नलिखित में से जाना जाता है। इसका जिन जिन मूर्ति और राजा खारवेल। ये क्वेश्चन हाथी गुफा लेख पता नहीं यूजी से लगता है कोई क्वेश्चन ही नहीं मिलता है क्या, यही यही क्वेश्चन हर साल पूछता रहता है ये। अगर हम बात करें माप की निम्नलिखित में से किसका अध्ययन है? सिक्कों भार अनुसार माप और क्रम का करता है। अपनी प्रतिष्ठा पतन को वर्णित कर, करती निम्नलिखित पंक्ति किसने लिखी है? बर्नी ने लिखी है। आरंभ में ईश्वर ने मुझे सम्मानित किया, मेरे जीवन के अंत में मुझे अपमानित कर दिया। यह बर्नी ने लिखता है। बर्नी का बेचारा आखिरी वक्त बहुत खतरनाक था, वो एक एक पैसे के लिए तड़पता रहा आखिरी। आप अगर सर पप्पू सिंह प्रजापति की तरह से पानीपत पढ़े होंगे तो उसमें इसका विवरण दिया हुआ, वह बहुत प्रार्थना करता है कि सुल्तान मेरे को एक बार अपने राज दरबार में फिर बुला ले, लेकिन सुल्तान ऐसा नहीं करता है। दोस्तों सब्सक्राइब भी करते जाइएगा चैनल को। फिर हम बढ़ते हैं अगले भगवती सूत्र सोलह महाजनपदों का वर्णन मिलता है। वरुण सूक्त सुनह सेब की कहानी पिता पुत्र वाली, वो दो हज़ार बीस इक्कीस में भी पूछा गया था यही क्वेश्चन। आपका सभा पर्व प्रशासन के बारे में वर्णन मिलता है, शांति पर्व राजधर्म के बारे में मिलता है।
अगर हम अगले क्वेश्चन की बात करें, उन्नीसवीं सदी में किसने औपनिवेशिक शासन के दौरान भी औद्योगिकरण को अस्वीकृत अस्वीकृत किया, एक महत्वपूर्ण आर्थिक उन्नति का दावा किया? मॉरिस डेविस मॉरिस ने। अब इसका कालक्रम अनुसार करना है ना। निम्नलिखित स्मारकों के निर्माण के कालक्रमानुसार सही अनुक्रम चुनिए। इब्राहिम रोजा, चार मीनार, आपका बंदा नवाज की दरगाह का प्रवेश, फिर आपका मेहतार महल, फिर आपका पांचवा गोल गुम्बज, गोल गुम्बज। फिर आपका निम्नलिखित में से किस पाली धर्म ग्रंथ में गौतम बुद्ध गौ संरक्षण की आवश्यकता पर बल देते हैं? सुतनिपात, सुतनिपात जो कि जो कि बौद्ध ग्रंथ है, इसमें गौतम बुद्ध गौ संरक्षण की आवश्यकता पर बल देते हैं। दोस्तों हम 50 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। जिंदगी उसकी नहीं जो जिंदगी से घबराते हैं, जिंदगी उसकी है जो जिंदगी से टकराते हैं। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर जा रहे हैं। जैसे कि गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के बाद बंदा बहादुर को नेता चुना गया था। गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु जब होती है उनके बाद बंदा बहादुर को ही नेता चुना गया था, बिल्कुल सत्य बात है। बंदा बहादुर सत्रह सौ नौ में सामना पर धावा किया। बंदा बहादुर ने हिसार से राजस्व संग्रहित किया। दिसंबर सत्रह सौ दस तक बंदा बहादुर ने संपूर्ण सरहिंद सरकार और हिसार सरकार के कुछ परगनों पर कब्जा कर लिया था। बंदा बहादुर मुगलों द्वारा उन्नीस सौ सत्रह सौ सोलह में मौत के घाट उतार दिया गया था। अगर हम बात करें मूसिक वंश की रचना किसने की? अतुल ने की थी। मूसिक वंश की रचना किसने की थी? अतुल ने की थी। अगर हम बात करें भीमबेटका शैलचित्रों में निम्नलिखित में से कौन सी विषय वस्तु चित्रित नहीं की गई है? खदान पर निर्भर पक्षियों का बसेरा का चित्रित नहीं किया गया है, बल्कि उसमें पक्षियों का आखेट किया गया है, पशुओं का आखेट किया गया है। पक्षियों और पशुओं दोनों का आखेट का वर्णन मिलता है, लेकिन खदान पर निर्भर पक्षियों का बसेरा का वर्णन नहीं किया गया है। अब हम पढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसके पांचों ऑप्शन सही हैं। B D Savarkar, Vinayak Damodar Savarkar Fergusson college के से स्नातक थे, बिल्कुल थे। बी डी सावरकर ने कृष्ण वर्मा की छात्रवृत्ति की पेशकश को स्वीकार किया। जून 1906 में लंदन चले गए। बी डी सावरकर ने नासिक में मित्र मेला की स्थापना किया। बी डी सावरकर ने the Indian war of independence अठारह सौ सत्तावन नामक पुस्तक लिखी, जिसमें उन्होंने कहा था अठारह सौ सत्तावन को पहला स्वतंत्रता संग्राम माना है। कौन माना है? बी डी सावरकर ने। B D Savarkar India house के सदस्य भी बने, बिल्कुल बने थे भाई, क्यों नहीं बने थे। अब हम बढ़ लेते हैं अगले नाइन का। इसका पहला वो कालक्रम अनुसार हो गया तो सब आप सब जानते हैं। फिर प्रभावती होगा, फिर दिद्या होगा, फिर आपका अक्का देवी होगा, फिर आपका रुद्रमा देवी होगी। भगत सिंह ना भगत सिंह ने लगभग छः माह तक किस छद्म नाम से प्रताप नामक हिंदी पत्रिका लिखा? बलवंत। बलवंत भगत सिंह ने लगभग छः माह तक किस छद्म नाम से प्रताप नामक हिंदी पत्रिका लिखा? बलवंत लिखा था। अब हम अगले ओर बढ़ जाते हैं। ऋग्वेद में उल्लिखित मृधरवास का निम्नलिखित में से किसकी ओर संकेत करता है? वह जो बलि नहीं देता है, वह जो बलि नहीं देता है। अगले क्वेश्चन की ओर हम पढ़ लेते हैं। ज्योतिबा फुले ने अपनी पुस्तक गुलामगिरी किस समर्पित की? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के अच्छे लोगों के लिए किया था।
ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पता नहीं कहाँ से पूछ दिया इसने। ज्योतिबा फुले ने अपनी पुस्तक गुलामगिरी किसे समर्पित की? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के अच्छे लोगों के लिए की थी। अब हम बढ़ लेते हैं, इनमें से कौन 1917 में महात्मा गांधी के बाद चंपारण नहीं गया था? एनी बेसेंट नहीं गई थी, बाबू राजेंद्र प्रसाद गए थे, मजहर उल हक गए थे, जे बी कृपलानी भी गए थे बेचारे, लेकिन एनी बेसेंट नहीं गई थी और गलत की थी। किसने अपने अपूर्ण जीवनी के 10 अध्याय लिखा जिस, जिसके लिए वे एंड इंडिया पिलग्रिम नामक, नामक शीर्ष देना चाहते थे, सत्यमूर्ति देना चाहते थे। द इंडियन सैंडहर्स्ट कमेटी किस अन्य नाम से भी जानी जाती थी? स्किन कमेटी के नाम से जानी जाती थी। द इंडियन सैंडहर्स्ट कमेटी किस अन्य नाम से भी जानी जाती थी? स्किन कमेटी के नाम से जानी जाती थी। अब इसमें क्या है, क्वेश्चन नंबर बासठ, भारतीय इतिहास में अशोक के तेरहवें शैल धर्मोपदेश के महत्वपूर्ण माना जाता है। इसमें यूनानी राजाओं के नामों का उल्लेख है। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? इसमें चारों चारों कथन सही हैं। अरविंद घोष ने न्यू लेफ्ट फॉर ओल्ड लिखी। न्यू लेफ्ट फॉर ओल्ड में कांग्रेस को अराष्ट्रीय नेशनल के रूप में चित्रित किया गया। न्यू लेफ्ट फॉर ओल्ड में कांग्रेस अतिशयवाद से मर रही थी। रानाडे ने एसेज इन यूरोपियन इकोनॉमिक्स लिखी। रानाडे ने। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक नाथ मुनि की है? न्यायतत्व। न्यायतत्व नाथ मुनि की पुस्तक है। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक नाथ मुनि की है? न्यायतत्व नाथ मुनि की पुस्तक है। प्राचीन भारत के पवित्र स्थानों के इतिहास का वर्णन करने वाले संस्कृत ग्रंथों की निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? स्थल पुराण। स्थल पुराण कहा जाता है। भारत शासन अधिनियम 1935 के बारे में कहा गया कहा सही क्या सही है? इसमें क्या सही बताया गया है? एक दो तीन इसका सही आंसर है। जैसे एक अखिल भारतीय संघ हेतु प्रावधान, एक अखिल भारतीय संघ हेतु प्रावधान, फिर आपका दूसरा क्या है? रक्षापायों वाले उत्तरदायी शासन हेतु प्रावधान, सांप्रदायिक और अन्य समूहों के पृथक प्रतिनिधित्व का प्रावधान। एक दो तीन इसका आंसर है। हनौर में मैंने तेरह स्कूल लड़कियों को तेईस स्कूल लड़कों के निर्देश के लिए देखे, ऐसी चीज मैंने इसके अलावा कहीं नहीं देखी। इब्न बतूता लिखता है, लेकिन कुछ लोग इसे गलत मानते हैं। लेकिन इब्न बतूता हमने भी पढ़ी है, पप्पू सिंह प्रजापति सर की तरह से पानीपत में वर्णन मिलता है इसमें उन्होंने लिखी है। बहलोल लोदी के बारे में माना जाता था कि सैयद अफ, अफगान ने उसे सामना में दिल्ली गद्दी का आशीर्वाद दिया था। फिर आपको उसका दूसरा ऑप्शन सही है, बहलोल लोदी ने अफगान नेताओं को रोह कूद से दिल्ली आमंत्रित किया था। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ लेते हैं। आपका हिंदू साहित्य परंपरा में कौन से ग्रंथ प्रस्थानत्रयी समुच्चय का निर्माण करते हैं? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपका। इसको क्या माना है? ब्रह्मसूत्र और उपनिषद माना है यूजीसी। जैसे ब्रह्मसूत्र और उपनिषद मानता है। कुछ लोग इसे रामायण मान लिए होंगे, लगा दिए होंगे एग्जाम में, क्योंकि प्रस्थान भगवान श्री राम करते हैं वन की ओर। बहुत लोगों को कंफ्यूज हुआ होगा, लेकिन इसका ब्रह्मसूत्र और उपनिषद सही उत्तर है। मौर्य काल, इसके पांचों ऑप्शन सही हैं भाई।
अगर हम देखें मौर्य काल के बाद की सदियों में सिक्कों की ढलाई में काफ़ी तेजी दिखाई दी। उत्तर पश्चिम के राजाओं ने यूनानी, रोमन और ईरानी सिक्कों की नकल की। मौर्य पश्चात काल में मुद्रा के आधिकारिक प्रयोग से विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में वस्तु वस्तु विनिमय प्रणाली समाप्त नहीं हुई। मौर्य पश्चात काल में सिक्कों के विविध प्रयोग से विभिन्न प्रकार की कारोबारी अर्थव्यवस्था का संकेत मिलता है। मौर्य पश्चात काल में निष्क और स्वर्ण नामक सोने के सिक्के और सतमान चांदी के सिक्के प्रयोग में थे। देखिए मौर्य काल के जो सिक्के हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप दिसंबर 2022 की जो की तैयारी करें पूरा पूरा इसको पढ़ लीजिएगा, कहीं भी पूछ सकता है। और भारतीय सिक्के तो बिल्कुल पढ़ लीजिएगा आप लोग। अब हम आगे बढ़ लेते हैं। चौरा चौरा की घटना चार फरवरी 1922 को घटित हुई। चौरा चौरा की घटना पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को घटित हुई। ये एक सत्य लेकिन वह असत्य, इसमें कंफ्यूज, इसमें यूजी शायद एक और दोनों सत्य माना था यूजीसी, पता नहीं इसमें क्या मिसप्रिंट हो गया, क्या किस टाइप में, ये नहीं मालूम। फिर हाँ, काल क्रमानुसार आप लोग देख लीजिएगा वाले क्वेश्चन अच्छे से। मुजम्मिल, मुजहिल, मुजमिल जादूगर के रूप में पहला होगा, फिर आपका चौथा क्या होगा, ट्री हाउस में अनवरी एवं उनकी साथी होगा, फिर अकबर ने बाघ की हत्या की, फिर आपका राजकुमार का जन्म होता है, फिर इनायत खान की मृत्यु होती है। फिर निम्नलिखित में से हैया किस क्षेत्र की जनजाति थी? अवंती की जनजाति थी। हैया निम्नलिखित में से हैया किस क्षेत्र की जनजाति थी? अवंती की जनजाति थी। भारत में निम्नलिखित में कौन सी पहाड़ियां जैन गुफाओं के लिए प्रसिद्ध थी? इसका ऑप्शन क्या माना है? दो और तीन, खंडा खंडगिरी पहाड़ी और उदयगिरी पहाड़ी। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ लेते हैं। निम्नलिखित में से इसका कालक्रम अनुसार लिखना है। तो पहला क्या हो गया आपका? पूना सार्वजनिक सभा। फिर आपका क्या होगा? सुरेंद्र नाथ बनर्जी को आईएएस से आयोग से घोषित करना। फिर आपका क्या होगा? पंजाब में कूका आंदोलन। फिर आपका क्या होगा? स्वामी दयानंद सरस्वती ने बम्बई में आर्य समाज की नींव रखी। फिर आपका ये देखिए दो क्वेश्चन रिपीट कर दिया ना, स्वामी दयानंद सरस्वती और उसको ये वाला क्वेश्चन उसको पूछना चाहिए था, यूजीसी को नहीं पूछना चाहिए था, पहले ही पूछ चुका है, फिर उसी में दोबारा कर रिपीट कर दिया, ये फंसा दिया। फिर आपका कलकत्ता में इंडिया लीग की स्थापना। फिर आगे हम बढ़ लेते हैं S H S sorry M S N E. फिर आपका इसमें, इसमें कौन सा क्वेश्चन है? इनमें से फरवरी उन्नीस सौ तिरालीस में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में किन भारतीय सदस्यों ने इस्तीफा दे दिया था? M N M S N E, फिर आपका एन आर जयकर, फिर एच पी मोदी। आगे बढ़ लेते हैं हम। हड़प्पावासी जीवात्म में विश्वास नहीं करते थे, एक असत्य। हड़प्पावासी जीवात्म में विश्वास करते थे भाई। किसी भी हड़प्पा स्थल से किसी मंदिर का साक्ष्य नहीं प्राप्त होता, यह सत्य है, बिल्कुल सत्य। हड़प्पा से मंदिर का साक्ष्य नहीं, नहीं मिलता, लेकिन शिव का सिक्का मिलता है, शिव भगवान का सिक्का मिलता है, जिसे जॉन मॉसन हड़प्पा मोहन मोहन जोदड़ो से जोड़ते हैं, सिक्का बल्कि मिलता है। निम्न किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल परिषद को भारत के सभी ब्रिटिश राज्य क्षेत्रों हेतु कानून बनाने की शक्ति प्राप्त हुई थी? चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस।
क्षेमेंद्र के समय मातृका में समाज के विभिन्न क्षेत्रों में में से किसके साहसिक कार्यों का वर्णन मिलता है? स्त्री के कार्यों का वर्णन मिलता है। पहले हुसैन अली शाह फुरसी, इसका कौन सी कृति है उनकी? निस्बत नामा ई सहरबारी। फिर आपका क्या है? बर्नी का सना इन मोहम्मदी। मुस्मैत खान का क्या है? मासरी इल आलमगिरी। फिर आपका क्या है? मिर्जा नाथन का क्या है? इनका बाहिस्थान, बाहरी स्थान, सॉरी। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? किस संप्रदाय, किस निम्नलिखित राजवंश ने कोहिनूर हीरा को प्रथमतः एक मंदिर में प्रतिष्ठित, प्रतिष्ठापित करवाया था? कौन करवाया था? काकती वंश, मोहम्मद बिन तुगलक के समय था काकती वंश। फिर आपका वर्ष 1813 में भारत में रेलवे के निर्माण का आरंभिक सुझाव किस स्थान पर दिया गया था? मद्रास पर दिया गया था पहला सुझाव। फिर आपका कि उस संत का नाम बताइए जिसने खड़ी बोली मुक्तकों की रचना की, दादू दयाल ने की। फिर आपका कौन सा इसमें कौन सा क्वेश्चन माना है इसका सही, ए और दोनों सही, लेकिन बाकी सही व्याख्या नहीं है। इस बार फंसा ए और दोनों दोनों सही तो आज इस बार दे दिया ही नहीं है अच्छे से। चौरी चौरा घटना 1920 के वर्ष में विचारित स्वराज प्राप्ति में विलंब के लिए उत्तरदायी ठहराई जाती है। स्वराज्य का विचार स्पष्टता परिभाषित नहीं था, जैसा कि बहुत से समकालीन द्वारा अपने इसका दावा किया जाता है। ए और आर दोनों सही है, लेकिन बा आ की सही व्याख्या नहीं है। अब हम देख लेते हैं, अहोम की सेना गोड्स द्वारा पाइकों के संगठन से शक्ति प्राप्त करती थी, जिसका प्रत्येक सदस्य सम्मिलित रूप से कम से कम कितने महीने की सैन्य सेवा के लिए उत्तरदायी था? बारह माह, बारह माह के था। अहोम की गोड्स द्वारा पाइकों के संगठन में बारह माह। अगली ओर हम देख लेते हैं, किताब फुतुलाल बुलदान, अस्सों की भुने जाओ, मक्खन और गाय का दूध देने की भारतीय प्रथा। फिर आपका क्या है? तज्जुत ला अमसरवा, यानी चौथा भारत के बलहार राजा। फिर आपका तबकात इ नासरी, यानी अरबों द्वारा 712 में सिंध आक्रमण। फिर आपका मुरजुल उल जहाब, रजिया का महिला सेना दरबारी सरदारों द्वारा उसे सुल्तान के रूप में अवरोध कर दिया गया था, स्वीकार कर दिया गया था ना, अवरोध स्वीकार करने में अवरोध था, सॉरी। फिर आपका क्या है? मनसबदारों को निम्नलिखित किस, किसके बदले मशरूत नियम किए गए थे? सशर्त रैंक के बदले, रैंक के बदले दिया गया था भाई। निम्नलिखित में से शिक्षा पर ध्यान देने हेतु वर्धा योजना स्कीम किन विचारों को प्रस्तुत किया गया? ग्रामीण हस्तशिल्प में व्यावसायिक प्रशिक्षण को शामिल करते हुए ग्रामीण बच्चों के लिए सात वर्ष की बुनियादी शिक्षा। अगर हम बात करें, इसमें भी कालक्रमानुसार है, व्यवस्थित करना पड़ेगा इसे, जैसे मुगल शहंशाह अकबर की मृत्यु, फिर आपका क्या होगा गोवा में पुर्तगालियों का कब्जा, फिर आपका क्या होगा डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना, फिर आपका क्या होगा सबसे लास्ट में इंग्लिश, इंग्लिश सॉरी पहले हम क्या होगा आपका मुगल शहंशाह अकबर की मृत्यु, फिर गोवा पर पुर्तगालियों का कब्जा, फिर आपका डच ईस्ट इंडिया कंपनी व्यवस्था की स्थापना, फिर आपका इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को रॉयल चार्टर प्रदान किया जाना, फिर आपका चौथा होगा फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया की स्थापना।
अब नब्बे में कौन सिंह सभा के बारे में कौन से कथन सही है? एक दो एक तीन चार पाँच, यानी कि इसकी स्थापना अठारह सौ तिहत्तर में हुई थी। सिंह सभा की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ तिहत्तर में हुई थी। फिर आपका क्या है इसमें? इसकी योजना सिख योज सिख समुदाय से, सिख समुदाय में आधुनिक शिक्षा के माध्यम से पश्चिमी प्रबोधन के लाभों को प्राप्त करवाना। फिर आपका ईसाई मिशन, ईसा, इसने ईसाई मिशनरियों और हिंदू पुनरुत्थानवादियों के धर्मांतरकारी गतिविधियों को सामना किया। इसने संपूर्ण पंजाब में खालसा स्कूलों और कॉलेजों का एक संजाल बना दिया। अब हम अगली ओर बढ़ जाते हैं। निम्नलिखित में से गद्यांश, जो आप लोग गद्यांश पढ़ लीजिए, अच्छे से नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, ज़्यादा होगा तो फिर आपको पीडीएफ तो मिल ही जाएगा ग्रुप में। तो आर सी मजुमदार इसके लेखक हैं। इसके अगर हम देखें, पेशवा डायरियों और पेशवा दफ्तरों से चयनिकों द्वारा संपूरित मराठा इतिहास के स्रोतों का व्यापक स्तर पर किसके द्वारा उपयोग किया गया? जी एस सरदेसाई और वार्ड। मराठा इतिहास में वृत्तांत जो एक महत्वपूर्ण प्राथमिक स्रोत का संगठन है, उसे इस रूप में जाना जाता है बाखर। मराठा सेना के संगठन में परिवर्तन के बारे में देसी स्रोतों का व्यापक स्तर पर उपयोग किसने, किसके द्वारा हुआ था? यदुनाथ सरकार और ए आर कुलकर्णी द्वारा हुआ था। निम्नलिखित में से किसने दुर्भावनापूर्ण तरीके से विचार किया कि मराठी लुटेरों के स्तर के ऊपर उठने में विफल रहे? विंसेंट स्मिथ और पर्सिवल स्पीयर। आप लोग इसे कलिंग विजय वाला भी नोट कर लीजिएगा अच्छे से। जैसे कलिंग विजय को जो गद्यांश पूछा गया है, अशोक ने धम्म का वर्णन किया है, किसमें करता है हमारा विचार है अशोक, अशोक किसमें करता है? आप लोग इसे ग्यारहवां अभिलेख, ग्यारहवें अभिलेख में अशोक घोषणा करता है, धम्म का वर्णन ग्यारहवें अभिलेख में करता है। फिर अब हम आगे की ओर बढ़ जाते हैं। अशोक ने अपनी व्यक्तित्व अवस्था आस्था के रूप में बौद्ध धर्म का अंगीकार किया, जिसका वर्णन भब्रू बैराट शिलालेख है। अशोक के शासनकाल के दौरान कलिंग क्षेत्र इस प्रांत के अंतर्गत आता था, तोसलिक प्रांत के अंतर्गत आता था। उपरोक्त वर्णित अशोक की कलिंग विजय से संबंधित अवतरण किस शिलालेख से संबंधित है? तेरहवीं वह शिलालेख से संबंधित है। अब हम शतक के करीब आ गए हैं, शतक हमारा पूरा होने वाला है। अशोक ने सांस्कृतिक विजय के पक्ष में भौतिक कब्जे की नीति को त्याग दिया और इन दोनों को कहा जाता है भेरी घोष और धम्मकोश कहा जाता है। दोस्तों ये सब सर की पुस्तक में मिल जाएगा और उनकी हिस्ट्री परीक्षित ऐप में भी मिल जाएगा। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको वहाँ से मिल जाएगा। याद रखिएगा, जीतने का मज़ा तभी आता है जब लोग आपकी हार का इंतजार कर रहे होते हैं। इसके साथ अब हम वीडियो को लास्ट करते हैं। आप लोग को समझ आ गया होगा, इसे आप लोग अच्छे से नोट कर लिए होंगे, साइड नोट आप लोग इसे समझ गए होंगे, उसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक लाइक करते जाइएगा। जो कोई देख रहा है इस वीडियो को तो पूरा इसको देखिए और सब्सक्राइब करिएगा और लाइक भी करिएगा और इसे शेयर भी करिएगा और इसको टॉप पर पहुँचाइएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं हम आपको फिर से नई वीडियो पर। टेक केयर, जय हिंद।